जय हिंद friends, hope you all are doing well. Welcome to college to campus. मैं हर्षित आनंद आ चुका हूं एक नए इंस्टीट्यूट के रिव्यू वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट ऑनेस्ट रिव्यू करने वाले हैं शिक्षा ओ अनुसंधान यूनिवर्सिटी के अंडर जो ITER institute of technical education and research institute है, उसका हम करने वाले हैं कंप्लीट ऑनेस्ट रिव्यू। कोई भी इंफॉर्मेशन हम आपसे बायस्ड होकर के शेयर करने नहीं जा रहे हैं। प्रोज एंड कॉन्स दोनों हम आपके साथ ऑनेस्टली डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि ये इंस्टीट्यूट आपके क्राइटेरिया पे स्टैंड बाय करती है कि नहीं। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम लेंगे इस इंस्टीट्यूट का एक ब्रीफ ओवरव्यू और उसके बाद हम देखते हैं कि क्या होने वाला है आज का हमारे इस वीडियो का कंटेंट। ये इंस्टीट्यूट है वो 2007 में स्टैब्लिश हुई थी और ये अभी प्राइवेट टाइप इंस्टीट्यूट है। इसकी NIRF ranking 26 है, ये एक्रिएटेड है नैक से, इसका को ए प्लस प्लस का ग्रेड मिल रखा है NBA, NABH, NBL और ICR से, यानी Indian council of agriculture research से भी ये एग्रीटेड है, अप्रूव्ड है ये UGC से। ये इंटरनेशनल एक्रेडिटेशन भी इसको ABET और USA का मिल रखा है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होने वाला आज का हमारा इस वीडियो का कंटेंट। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम कनेक्टिविटी के पार्ट को कवर करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या होने वाला है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, इस इंस्टीट्यूट का कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर होने वाला है, कोर्सेज कौन कौन सी हमें ऑफर करती है। अपना प्रेफरेंस इस वीडियो में मोस्टली बीटेक पे होने वाला है। साथ में मोड ऑफ एडमिशन क्या होगा, फिर ये ब्रांचेस, ब्रांचेस बीटेक के अंडर क्या क्या ये हमें ऑफर करती है वो हम चेकआउट करेंगे, placement कैसा है इसका, cut off, pros and cons, और एट the end मैं आपको बताऊंगा पीओवी, मेरा personal point of view as a student क्या है, वो भी मैं आपके साथ ऑनेस्टली डिस्कस करूंगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि कुछ इंस्टीट्यूट्स में इंक्लूडिंग SOA, ITEL, इसमें क्या है कि अभी चल रही है डायरेक्ट एडमिशन। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप हमारी कॉलेज टू campus की टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। डायरेक्ट एडमिशन विदाउट डोनेशन, उसके लिए आपको किसी तरह का डोनेशन देने का भी जरूरत नहीं है। अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप हमारी कॉलेज टू campus की टीम से कांटेक्ट करो, वो आपको हेल्प करेगी। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कैसा होने वाला है इस इंस्टीट्यूट का कनेक्टिविटी। अगर हम लोकेशन का बात करें तो इसकी लोकेशन जो है वो जे फिफ्टी फिन खंडगिरी मार्ग, धर्मवीर जगमारा, भुवनेश्वर, उड़ीसा में ये लोकेटेड है। ये इंस्टीट्यूट जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है बीजू पटनायक, उससे 7 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है और 11 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है ये भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन से। तो इसकी जो लोकेशन है, लोकेशन भी इसकी अच्छी है, इसकी ओवरऑल ओवरऑल लोकेशन भी काफी अच्छी है। मैं इसके लोकेशन को अच्छा रेट करता हूँ। जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें भी आपको अच्छी फैसिलिटीज मिलेगी, जैसे कि आपको लाइब्रेरी मिल जाएगा, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज मिल जाएगी, वहां से आपको प्लेग्राउंड मिल जाएगा, वाईफाई मिल जाएगा, है ना, सेमिनार हॉल मिल जाएगा आपको, ऑडिटोरियम मिल जाएगा, बॉयज एंड गर्ल्स का सेपरेट हॉस्टल मिलेगा आपको, कैंटीन मिलेगा, है ना, कंप्यूटर लैब आपको मिलने वाला है। तो ये सारी अपॉर्चुनिटी, ये सब कुछ आपको, ये सब कुछ वहां पे मिलने वाला है। कंप्यूटर लैब भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारी फैसिलिटी campus में मिलने वाली है आपको इस इंस्टीट्यूट में। यानी जो भी आपका रेगुलर नीड होता है ना, जो रेगुलर नीड होता है आपको, उसमें किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला आपको, वो सारी फैसिलिटीज आपको इस इंस्टीट्यूट के अंदर मिल जाएगी। जो हॉस्टल है, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि जो फी स्ट्रक्चर इसका है, तो जिसको इसकी हॉस्टल की बोर्डिंग फी अलग है और मेस चार्ज अलग है, मैं आपको सेपरेटली मैं बता रहा हूं। जो पर एनम इसकी हॉस्टल फी है वो 48,000 है और मेस का चार्ज 36,000 है पर एनम, है ना। ये पर एनम है, जो कि इसके फी के कंपेरेटिवली, जो इसका फी है उसके कंपेरेटिवली ये अफोर्डेबल है। जो इसका फी है उसके कंपेरेटिवली ये चार्जेस अफोर्डेबल है। साथ में आपको हॉस्टल काउशन मनी जो है सिक्योरिटी मनी आपसे लेंगे 5,000 का, वो रिफंडेबल होगा, वो आपको बाद में रिफंड कर दिया जाएगा। तो जो इसकी बीटेक की फी है वो मैंने अलग अलग ब्रांचेस के अकॉर्डिंग सेमेस्टर वाइज मेंशन कर दिया, आप यहाँ देख सकते हो। जैसे सीएससी स्पेशलाइजेशन इसकी one lakh forty seven thousand five hundred per semester, CSC BTech में जो हम सीएसआईटी करेंगे one lakh thirty seven thousand five hundred per semester, BTech EC electronic and communication engineering इसमें आपको मिलेगा आपको one lakh twenty seven thousand five hundred per semester. और बीटेक ई से अगर करते हो, है ना, सिविल इंजीनियरिंग से करो, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तो one lakh seventeen thousand five hundred per semester इसका फी होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये बीटेक के अंडर बीटेक जो लैटरल है उसकी फी स्ट्रक्चर क्या होने वाली है। तो उस, वो भी मैंने मेंशन कर दिया है। जो lateral BTech CSC CSIT से करेंगे one lakh thirty seven thousand five hundred, electrical and communication engineering या वो करेंगे उसके लिए वन लाख ट्वेंटी सेवन, और सिविल मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल के लिए one lakh seventeen thousand per semester आपको लगेगा, जो कि अफोर्डेबल नहीं है, जो इकोनॉमिकली इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, जो बच्चे इकोनॉमिकली साउंड नहीं है उनके लिए ये अफोर्डेबल बिल्कुल भी नहीं होने वाला। आपको अगर लगता है कि ये आपको हल्दिया में मिल जाए, वहाँ पे वो उसकी फी अफोर्डेबल है, तो मैंने आपको बताया कि जो कुछ इंस्टीट्यूट है उसमें अभी क्या डायरेक्ट एडमिशन चल रहा है, डायरेक्ट एडमिशन, तो आप हमारी टीम कॉलेज टू campus से कांटेक्ट करो, वहां पे आपको किसी तरह का डोनेशन भी नहीं लग रहा, इसमें भी नहीं लगा इस इंस्टीट्यूट में, तो हमारी टीम बिल्कुल बिल्कुल ऑनेस्टली आपको गाइड करेगी, कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे बायस्ड होकर के शेयर नहीं करेगी, तो आप हमारी टीम का हेल्प ले सकते हो। चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और ये एमटेक का भी मैंने, अगर आपका एमटेक में इंटरेस्ट है तो seventy five thousand per semester MTech का ये ऑन एंड एवरेज मैंने आपको बताया है पोस्ट ग्रेजुएशन का। कंप्यूटर एप्लीकेशन एमसीए अगर आपको तो उसके ninety thousand per semester, BCA के लिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर सेमेस्टर। अगर आप नर्सिंग बायोलॉजिकल बायोलॉजी बैकग्राउंड से आ रहे हो और आपको अगर वेटनरी साइंस एनिमल हस्बेंड्री करना है उसमें बैचलर, तो four lakh twenty five thousand per semester आपको मिलेगा। बीएससी नर्सिंग के लिए आपको फोर चार साल का जो कोर्स है उसके लिए आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर सेमेस्टर देना होगा। जीएनएम नर्सिंग उसमें आप जो तीन साल का कोर्स है उसमें आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड पर सेमेस्टर देना होगा। Post basic nursing after GNM जो हम करते हैं वो दो साल का कोर्स उसके लिए सिक्सटी थाउजेंड पर सेमेस्टर देना होगा। और एमएससी नर्सिंग में आपको seventy five thousand per semester fee देना होगा। यानी कि इसका जो फी है जो इकोनॉमिकली साउंड नहीं है उनके लिए अफोर्डेबल नहीं होने वाला है, टू बी ऑनेस्ट। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मोड ऑफ एडमिशन क्या है।
एडमिशन क्राइटेरिया, इसमें कैट है ना, मैट, जेई मेंस, जो बीटेक की सीट्स होती है वो जेई मेंस के थ्रू आप यहाँ ले सकते हो, गेट, नीट, क्लैट, और जो यूनिवर्सिटी अपना एग्जाम कंडक्ट करती है सैट, है ना, ये यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी क्या करवाती है, ये एग्जाम कंडक्ट करवाती है सैट, तो इसके थ्रू आपका एडमिशन हो सकता है। साथ में मैं बता दूं कि अभी यहाँ पे कुछ कोर्सेज में डायरेक्ट एडमिशन भी चल रहा है, तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर लो अगर आपका इंटरेस्ट है, वो आपको ऑनेस्टली गाइड करेगी और सब कुछ आपसे क्लियरली जो रियलिटी होगा वो आपके साथ डिस्कस करेगी। अगर आपको लगता है कि इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट आपके क्राइटेरिया को फुलफिल कर रही है, आपके जो रिक्वायरमेंट्स हैं, आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगी, तो आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और placement है ना, जिसका बहुत ज्यादा हाइप होता है हमारे दिमाग में, placement को हम सबसे ज्यादा कंसीडर करते हैं, तो ये हमें कंसीडर करना चाहिए। साथ में एक चीज और नोटिस कर लो कि placement परसेंटेज पे हमें फोकस करना चाहिए, क्योंकि placement परसेंटेज आपको बताता है कि कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं इस इंस्टीट्यूट से, वो रियलिटी बताता है। तो चलिए देखते हैं हाईएस्ट पैकेज क्या है। 46 लाख 2023 में इसका हाईएस्ट पैकेज था और एवरेज पैकेज इसका 5 लाख पर एनम है। अब पर्टिकुलर लाइक जैसे नंबर ऑफ कंपनी विजिटेड, वो मैंने एक डेटा लेकर के आपको, ताकि आप ऑल और क्लियर हो जाओ, है ना, आपको और क्लियरिटी मिल सके, उसके लिए मैंने कुछ डेटा लिया है, वो आप देख सकते हो कि इसमें किस तरह से इंक्रीमेंट दिख रहा है आपको। लाइक सबसे पहले चलो 2020 पे हम देखते हैं, तो 2020 पे जो नंबर ऑफ कंपनी विजिट थी वो 147 थी, ठीक है। 2021 में 157 हो गया और वो डेटा 2022 में 164 हो गया, और इवन 2023 में और इंक्रीज किया है। सिमिलरली आप जो इसका हाईएस्ट पैकेज देखेगा, देखेंगे तो ये 21 लाख पर, पर एनम था वन, और ये 2020 में जब हम एक साल बाद देखते हैं तो ये 31 लाख पर एनम है और ये 42 लाख पर एनम था 2020 में, और जो कि 2023 में क्या हो गया, 2023 में 46 लाख पर एनम, जो कि हाईएस्ट है ना, हाईएस्ट है जो कि लास्ट ईयर का है। तो ये काफी अच्छा डेटा है, ये बता रहा है कि इंस्टीट्यूट का क्या ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट काफी बढ़िया है, ग्रोथ रेट काफी अच्छा है इस इंस्टीट्यूट का। टॉप रिक्रूटर्स जो विजिट कर रही हैं, अदानी जैसे, एसेंचर जैसे, है ना, अमेजॉन, एमकेयू सॉफ्टवेयर, डेल, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब कुछ मैंने मेंशन कर दिया, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इवन जो placement परसेंटेज था, पी placement परसेंटेज जो इसका है वो भी placement परसेंटेज भी काफी ज्यादा अच्छा हुआ है, placement परसेंटेज में भी अच्छा इंक्रीमेंट देखा जा सकता है। चलिए तो देखते हैं कि किस तरह के रिक्रूटर्स यहाँ पे विजिट कर रही हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इंफोसिस, कॉग्निजेंट है ना, फ्लिपकार्ट, पीडब्ल्यूसी है ना, अच्छे अच्छे रिक्रूटर्स, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट, अच्छी अच्छी जो रिक्रूटर्स हैं वो यहाँ पे विजिट करती है। यानी कि जितना बढ़िया और जितना नंबर ऑफ रिक्रूटर्स, जैसे मैंने प्रीवियस स्लाइड में आपको बताया कि जो नंबर ऑफ रिक्रूटर्स विजिट कर रहे हैं पर ईयर, वो डेटा भी अब इंप्रूव किया है 2022 से। अगर हम उसको 2023 से कंपेयर करें या 2022 से कंपेयर करें तो वो आपके लिए एक क्या वाइडर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है, तो वो आपके लिए एक पॉजिटिव फैक्टर होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि प्रोज एंड कॉन्स क्या होने वाले। जैसे मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बताया कि हम बिल्कुल ऑनेस्टली आपको बताएंगे कि प्रोज एंड कॉन्स क्या है। हॉस्टल यहाँ पे जो है वो क्लीन वेल मेंटेन्ड है, separate hostel both boys and girls, placement percentage वो ये तो अब 90 के अराउंड आप देख सकते हो placement परसेंटेज बीटेक के कुछ डिपार्टमेंट्स में, है ना। तो ये एक काफी अच्छा डेटा है। यहाँ का जो फैकल्टी है, क्योंकि ये फी ज्यादा आपसे चार्ज करते हो तो यहाँ की फैकल्टी भी काफी अच्छी है, इनका कोर्स करिकुलम काफी अच्छा है, सब कुछ। यहाँ पे आपको जो कंपनीज होती हैं, यानी कि अच्छे अच्छे कंपनीज यहाँ पे विजिट करती हैं, तो ये सब कुछ पॉजिटिव फैक्टर इस इंस्टीट्यूट का है। placement का हायर चांस है यहाँ पे कि आपका placement यहाँ लग जाए, क्योंकि अपॉर्चुनिटी ज्यादा है। कौन सा अगर देखें तो placement जो नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट है, मैं आपको ऑनेस्टली बता दूं कि वो अभी अप टू मार्क नहीं है, उसमें डेवलपमेंट चाहिए। इसलिए मैंने बताया कि ये वीडियो बीटेक के लिए, बीटेक जो टेक्निकल डिपार्टमेंट है उसका placement यहाँ पे काफी अच्छा है। और जो लोग नॉन टेक्निकल में अगर नहीं मिल रही, कंपनीज की विजिट थोड़ी कम है, क्योंकि हमारी टीम ने जो कलेक्ट किया इंफॉर्मेशन वो हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं, तो उसके लिए अच्छे अच्छे कंपनीज को बुलाने की आवश्यकता है। अदरवाइज एक चीज और आप देख सकते हो कि इसका फी जो है वो जो इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, इकोनॉमिकली साउंड नहीं है, उनके लिए थोड़ा सा इशू होने वाला है। अगर आप इकोनॉमिकली साउंड नहीं हो तो आपके लिए थोड़ा सा इसका फी का भी इशू होने वाला है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं बताऊंगा आपको अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू, तो एज ए स्टूडेंट मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू क्या होता है, मेरे पर्सनल प्रेफरेंसेस प्रेफरेंसेस क्या होते हैं वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो सबसे मेजर थिंग है इंटरेस्ट। आपका इंटरेस्ट होना बहुत ज्यादा जरूरी है, आपका इंटरेस्ट होना चाहिए। दूसरा placement परसेंटेज, यहाँ का जो placement परसेंटेज है वो काफी अच्छा है, कंपनीज जो विजिट कर रही है वो काफी अच्छी है। उसके साथ साथ में यहाँ की जो फैकल्टी है वो काफी सपोर्टिव है। और सबसे बड़ा अगर कॉन्स देखें, अगर आप इकोनॉमिकली इकोनॉमिकली साउंड नहीं हो, इकोनॉमिकली साउंड नहीं हो तो आपके लिए प्रॉब्लम आने वाला है, आपके लिए इशू आज क्रिएट हो सकता है, क्योंकि जो इसका फी स्ट्रक्चर है वो उतना ज्यादा अफोर्डेबल नहीं है। दूसरा बात क्या है कि इस इंस्टीट्यूट में एक चीज और देख लो, अगर आपको अपने प्रेफरेंस की सब ब्रांच मिल रही है बीटेक के अंदर, अगर आपको सीएससी में इंटरेस्ट है, सीएससी मिल रहा है then well and good. अगर सीएससी नहीं मिल रहा तो आप इसके लिए नहीं जाओ, क्योंकि इसका इंटरेस्ट। उसके बाद मैं आपको बताऊं जो नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट है, नॉन टेक्निकल उस पर हम एक प्रॉपर रिसर्च करके उस पर वीडियो बनाएंगे। नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट पे अभी स्टिल नीड मोर डेवलपमेंट है ना, नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट में। लेकिन जो टेक्निकल डिपार्टमेंट है उसका काफी अच्छा ग्रोथ रेट है, जो मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड्स में डेटा लेकर के भी आपको समझाया है, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हो। चलिए तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी तरह का भी डाउट ऑल ओवर इंडिया किसी भी इंस्टीट्यूट से रिगार्डिंग आ रहा है तो आप हमारी कॉलेज टू campus की टीम से कांटेक्ट कर सकते हो, they will help you out. साथ में जो हमारा मेल है, ईमेल आईडी, वो हमने मेंशन कर रखा है, तो आप हमारे ईमेल पे भी मेल ड्रॉप कर सकते हो, वहां पे भी। साथ में व्हाट्सएप नंबर पे आप हमारे भी हमें टेक्स्ट ड्रॉप कर सकते हो। हमारी टीम 24/7 आपके हेल्प के लिए अवेलेबल है। और मैं फिर से आपको प्रॉमिस कर रहा हूं कि हम सब कुछ आपसे ऑनेस्टली डिस्कस करने वाले हैं। हमारा कोई भी गोल, किसी तरह का भी मिथ या मिसकंसेप्शन में आपको डालना नहीं है।
और भी अगर बाई चांस हमसे किसी तरह का मिस्टेक हो जाए तो आप हमारे टीम से डिस्कस कर सकते हो, हम वहां पे इंप्रूव करेंगे और उसको हम चेकआउट भी करेंगे। पर अब मेरा प्राइमरी और मेरा खुद का गोल क्या है कि आपको ऑनेस्टली सब कुछ बताना, प्रोज एंड कॉन्स, और अगर उसके बाद आप एडमिशन लेने में इंटरेस्टेड हो तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट करो, वो आपको हेल्प करेगी और आपको किसी तरह का डोनेशन से भी बचाएगी। अगर लाइक आपका वहां पे फ्री एडमिशन हो जाए तो हम आपको किसी तरह का एक्स्ट्रा डोनेशन चार्ज होने से भी आपको बचाएंगे। तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर लो, हमें मेल कर सकते हो व्हाट्सएप नंबर पे और डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो। So thank you for watching, please subscribe our channel, stay blessed, stay happy. Okay, thank you.